Bollywood actress Tanushree Dutta ने नाना पाटेकर पर आरोप लगाकर Bollywood में भूचाल ला दिया था। जहां कई बड़े स्टार्स तनुश्री के सपोर्ट में उतरे, तो वहीं कुछ स्टार्स इस मामले से बचते हुए नजर आए। #MeToo campaign के तहत कई Bollywood स्टार्स, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स पर आरोप लगे हैं। वहीं अब इस लिस्ट में मुन्ना भाई MBBS, 3 idiots और संजू जैसी सुपरहिट फिल्में देने वाले डायरेक्टर राजकुमार हिरानी का नाम भी जुड़ चुका है। राजकुमार हिरानी पर आरोप लगाने वाली महिला रणबीर कपूर स्टारर संजू में उनकी असिस्टेंट डायरेक्टर हैं। इस फिल्म के दौरान पीड़िता ने बताया कि उसने हिरानी की हरकतों की वजह से काफी कष्ट सहा है। वो इसलिए सब बर्दाश्त करती रही क्योंकि उसके पिता एक लाइलाज बीमारी से पीड़ित थे। पिता की बीमारी के चलते उसे नौकरी की सख्त जरूरत थी। वो नहीं चाहती थी कि उसकी नौकरी छीन ली जाए और उसके काम पर सवाल उठाया जाए। अपनी नौकरी बचाने के लिए वो ये सब बर्दाश्त करती रही। उन्हें डर था कि अगर वो इसका विरोध करती है और पोस्ट प्रोडक्शन के दौरान फिल्म छोड़ देती है तो राजू हिरानी इंडस्ट्री में उनका नाम बदनाम कर सकते हैं। पीड़िता का कहना है कि उन्होंने राजकुमार हिरानी की शिकायत संजू के को प्रोड्यूसर विधु विनोद चोपड़ा से की थी। पीड़िता ने सारी जानकारी विधु विनोद चोपड़ा को एक ईमेल के जरिए दी थी। माना जा रहा है कि इसी के चलते राजकुमार हिरानी और विधु विनोद चोपड़ा की आने वाली फिल्म के नए पोस्टर के क्रेडिट्स में से राजकुमार का नाम हटा दिया गया है। खबरों की माने तो विधु विनोद चोपड़ा ने पीड़िता को आश्वासन दिया है कि वो पूरी तरह से उनके साथ हैं। वहीं अपने ऊपर लगे आरोपों के बारे में राजकुमार ने इन आरोपों को बेबुनियाद बताया है। उन्होंने कहा है कि वो इस आरोप को खारिज करते हैं और हर तरह की जांच के लिए तैयार हैं। ऋतिक ने अपने करियर की शुरुआत साल 2000 में फिल्म कहो ना प्यार है से की थी। फिल्म में उनके ऑपोजिट अमीषा पटेल थीं। फिल्म को लोगों ने काफी पसंद किया था। अपनी फिल्मों के अलावा ऋतिक अपने रिलेशनशिप्स को लेकर भी काफी सुर्खियों में रहते हैं। ऋतिक कंगना के विवाद को तो हर कोई जानता है और आज हम आपको बता रहे हैं उसी के बारे में। एक समय कंगना और ऋतिक रोशन का कथित अफेयर था। फिल्म क्रिश 3 में दोनों साथ नजर आए थे, लेकिन दोनों की लीक हुई कुछ तस्वीरों ने इनके रिश्ते में दरार डाल दी।
लीक हुई तस्वीरें 4 दिसंबर 2010 को अर्जुन रामपाल के घर पर हुई एक पार्टी की बताई जाती हैं। इस पार्टी में ऋतिक अपनी वाइफ सुजैन के साथ पहुंचे थे। इसी पार्टी में कंगना मेहमान थीं। कहा जाता है कि सुजैन पार्टी से बच्चों को लेकर जल्दी घर चली गई थीं। वहीं ऋतिक देर रात तक पार्टी में रहे। जब इसके बारे में सुजैन को पता चला तो दोनों के बीच काफी लड़ाई हुई और इसका नतीजा दोनों के तलाक के रूप में सामने आया। कंगना और ऋतिक के बीच करीब एक साल तक चली लड़ाई का अंत तब हुआ जब मुंबई पुलिस की साइबर सेल ने केस बंद करने का फैसला लिया, क्योंकि केस की जांच किसी नतीजे पर नहीं पहुंच रही थी। Bollywood कलाकार रणबीर कपूर और आलिया भट्ट के जल्द ही सगाई करने की संभावनाएं हैं। सूत्रों के मुताबिक Bollywood के नामी कपूर खानदान की चौथी पीढ़ी के सितारे रणबीर और मशहूर निर्माता निर्देशक महेश भट्ट की बेटी आलिया की सगाई आगामी जून में हो सकती है। पिछले साल से रणबीर और आलिया के आपस में डेट करने की खबरें मीडिया में थीं। हाल ही में दोनों न्यूयॉर्क में नया साल मनाकर लौटे हैं, जहां रणबीर की बहन रिद्धिमा कपूर ने उन्हें तोहफे में अंगूठी दी थी, जिस पर AR लिखा हुआ था। मुंबई के एक अंग्रेजी समाचार पत्र के मुताबिक रणबीर की मां नीतू कपूर कई बार आलिया और उसकी मां के साथ अपने परिवार की तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर कर चुकी हैं। दोनों के परिवार ने जून में उनकी सगाई करने को हरी झंडी दे दी है। सगाई के बाद इसी साल के अंत में दोनों शादी के बंधन में बंध सकते हैं। गौरतलब है कि अंगूठी से पहले रिद्धिमा कपूर आलिया को हीरो से जड़ा एक महंगा ब्रेसलेट भी गिफ्ट कर चुकी हैं। कयास लगाए जा रहे हैं कि आलिया और रणबीर जल्द ही शादी के बंधन में बंधने की तैयारियां करते नजर आएंगे। आलिया ने नए साल का जश्न भी रणबीर कपूर के साथ न्यूयॉर्क में ही मनाया था। इनके नए साल के जश्न की तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुई हैं। इस तस्वीर में आलिया भट्ट, रणबीर कपूर, ऋषि कपूर, नीतू कपूर और ऋषि कपूर की बेटी रिद्धिमा कपूर, उनके दामाद भरत साहनी और बेटी समारा भी मौजूद थीं। आलिया भट्ट और रणबीर कपूर जल्द आयान मुखर्जी की फिल्म ब्रह्मास्त्र में भी एक साथ दिखाई देंगे। इन दिनों फिल्म की शूटिंग जोरों पर है। ब्रह्मास्त्र के सेट से भी आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की ऐसी कई तस्वीरें वायरल हुई हैं, जिससे साबित होता है कि ये दोनों प्यार के रिश्ते में हैं। फिल्म ब्रह्मास्त्र 20 दिसंबर 2019 को रिलीज होने की संभावनाएं हैं। अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.